हैलो फ्रेंड्स, 2018 के डिटा के अनुसार 58% इंडियन की लाइफ, एगरिकल्चर रिलेटेड एक्टिवीटे के साथ जूडी हुई है, एगरिकल्चर सेक्टर देश में 50% एम्प्लोइमेंट देता है, एगरिकल्चर सेक्टर देश की एकोनॉमी में 17 से लेके 18% तर कॉंट्रि दिव रहा था, यह सब मुझे आपको इसलिए बताना पड़ रहा है, क्योंकि देश की आधी आबादी जिस सेक्टर के साथ जूडी हुई है, जिस सेक्टर ने देश की ग्रोज में इतना योगदान दिया हुआ है, उस किसान जब आज अपने हग के लिए प्रोटेश कर रह तुकी मे इडाइट गर मुझेश है, क्योंसे है, पयां मैं घाना मांघारी मुझेशिया की आपिया है, क्योंसे है, पुम कित Dasuk navigator के से लिए प्रोटेश करन देश की देश के वाड़ियें गालोЗमाके से इस अधी पालादा भाटिंव यडाडी मुढने है, हमिलते और इस पीछ है पीछह आने दीजा उनको तो आज हम इस वीडियो में डिस्केसन करेगे कि किसान प्रोटेश्ट क्यों कर रहे है और उनकी डिमांडस क्या है किसानों की प्रोटेक्ट के पीछ रे सरकार द्वारा पार्लियमेंट में डाये गए तिन बिल को जिप्वेदार माना चाल रहा है हाला कि सरकार ने ये बिल को किसानों के लिए एथिहासिक बिल बताये है यह बिल्स पुछ इस प्रकाल है पहला बिल है The Farmers Produce, Trade and Commerce, Promotion and Facilitation Bill 2020 इस बिल को Government ने One Nation One Market नाम दिया है दूसरा The Farmers Empowerment and Protection Agreement on Price Assurance and Farm Service Bill 2020 यह Contract Farming का बिल है तिसरा बिल है The Essential Commodities Amendment Bill 2020 और इस बिल के पार्लियमें लाने के बाद BJP की सबसे पूरानी सहयोगी पार्टी अकाली दल ने उससे नाका तोड़ दिया है इसके अलावा BJP और RSS का जो किषान संग ठनाय भारतिय किषान संग उसने भी इस बिल को किषान विरोधी बताया है जिस बिल्स को सरकार किसानों के लिए एधिहासिक बता रही है वो बिल्स किसानों को किसान विरोधी लग रहे है किसानों को लगता है कि इस बिल्स के लागू होने के बाद उनको फाइदा कम और नुकसान ज़्यादा है क्यूंकि किसानों ने पहले भी सरकार के एधियासिक फैसले देखे है जैसे कि नौट बंदी और GST और उसके बाद देश के क्या हालत हुई कि वो तो हम सबने देखा है तो ऐसी क्या बात है इस मिल्स में जो कि किसानों को पसाद नहीं आ रही है इस मिल्स के आने के बाद किसानों को लग रहा है कि दीरे-दीरे करके सरकार MSP यानि की minimum support price को खत्म कर लेगी क्यूंकि इस मिल्स के आने के बाद दीरे-दीरे APMC मंडिया खत्म हो जाएगी हाला कि सरकार और प्राइम मिनिस्टर ने लोगों को ये भरोसा दिया है कि उनकी MSP को खत्म करने की कोई योजना नहीं है लेकिन किसानों की मांग या है कि सरकार जो बात Twitter और TV मिडिया पे आके बोल रही है वही बात को वो बिल्स में भी जोड़ दे ताकि सही तरीके से किसानों को एमपावर्मेंट किया जाए और उनको कानूनी संट्रक्षन प्रोवाइड किया जा सकते इस दिल के आने के बात Прाइम मिनिस्टर और सरकार के सारे मंत्री एक बात जोड़ सोर से उठा रहे है कि इस दिल के आने के बात किसान अपनी फसल को देश में किसी भी कोनी में जाके बेच सकता है एक तरीके से किसान को हमने आजानी दी है लेकिन एक बात मैं आपको बता दू कि हमारे किसानों पे कभी भी ऐसी पाबंदी नहीं लगाई गई है कि वो दूसरे राज्ये में जाके अपनी फसल नहीं बेच सकते है किसान अपनी private capacity में देश के किसी दी कोने में जाके अपनी फसल बेच सकता है यानि कि ये आजादी पहले भी थी और आगे भी रहेगी सायल कुछ लोगों को लगता होगा कि हमारे देश में किसानों को ये आजादी नहीं है और प्राइम मेश्टर नरेतर बोधी ने पहली बार किसानों को ये आजादी दी है तो उन लोगों के लिए मैं एक वीडियो दिखाना चाहता हूँ जो 2016 में प्रदान मंत्री बोधी ने ये नाम के उद्गारण के तौर पे दिया था नए कुरुशी शुधारों ने देश के हर किसान को ये आजादी दी है कि वो किसी को भी कहीं पर भी अपनी फसल अपने फल सब्जीयां अपनी शर्तों पर बेच सकता है अब उसे अपने खेत्र की मंडी के अलावा भी कई और विकल्प मिल गए अगर में उससे तुन सोधा करेगा और अपना माल मंगवा देगा अब जब 2016 में ही उनको आजाद कर दिया गया जाब कि वो अपनी फसल कहीं भी जाके बेच सकते हैं तो 2020 में उनको ये वादा दूसरी बार किया जा रहा है नए कुरुशी सुधारों ने देश के हर किसान को ये आजादी दी है कि वो किसी को भी कहीं पर भी अपनी फसल अपने फल सब्जीयां अपनी शर्तों पर बेच सकता है अब उसे अपने खेत्र की मंडी के अलावा भी कई और विकल्प मिल गए है लेकिन इसमें भी एक प्रावलम है क्योंकि हमारे देश के 85% किसान मार्जिनलाइज किसान है यानि कि उनके पास दो हेक्टर से कम जमिन है यानि कि उपज भी कम ही होगी इसको एक एक अग्जांपल के तुरू हमजता है कि गुजरात का एक किसान है जिसके खेत में एक ट्रक में बढ़ सके उतने गेहों की पैदाइस हुई है अब ये गुजरात का छोटा किसान क्या अपनी फसल को बेचने के लिए बिहार या वेश्ट मेंगल जा पाएगा क्या वो ट्रांस्पोर्टेशन का कॉस्ट उठाने के लिए कैपेबल है तो उसका आंसर है नहीं क्योंकि हमारे देश के ज्यादा तर किसान छोटे किसान है यानि कि वो अपनी फसल अपने डिश्ट्रिक में मुस्किल से बेच पा रहे है तो वो किसान अपनी फसल को दूसरी स्टेट में ले जाने का ट्रांस्पोर्टेशन को इस तो कैसे उठा पाएगे सरकार का गयना यह है कि APMC मार्केट में बहुत चारे बिचोलिये यानि कि मिडल मैन है जो कि किसान उसे सच्ते में अनाज खरीते हैं और ज्यादा पैसों में वेपारियों को बेच देते हैं यानि कि किसानों का हुनाफा यह मिडलमेंट कमा लेते हैं लेकिन इस मिल्के आने के बाद अब प्राइवेट कंपनिया सीधे किसानों के पास से खरीच सकेगी यानि कि अब किसानों का exploration नहीं होगा लेकिन यहाँ एक बात समझने जैसी है कि private company हर किसान के एक खेट से दूसरे खेट तो जाने वाली है नहीं यानि कि अब जो बिचोली है जो APMC मार्केट में थे वो अब private company में आके बैठ जा रहेगे जो कि किसानों और private company को मिलाने का काम करेगे यानि कि इस मिलके आने के बाद भी middleman का problem तो सवाथ नहीं ही होगा एक तरह से middleman का होना ज़रूरी भी है इसको एक example के जो समझते है यानि कि मेरे पास एक गर है जो मैं बेचना चाहता हूँ तो क्या मैं हर गर जाके पूछता फिरूंगा कि आप मेरा गर लेना चाहते हो या नहीं चाहते हो तो ऐसे वक्त पे मुझे middleman काम आएगा जो कि एक seller को और दूसरे buyer को connect करने का काम करता है इस मिलके विरोत का एक कारण यह भी है कि इसने किसानों के सीधे court जाने के हग को छिन लिया है यानि कि अगर किसानों के साथ को dispute होता है तो अब किसान सीधे court नहीं जा सकते है उनको court की जगा अब SDM के पास जाना पड़ेगा और यह SDM एक committee बनाएगा जो उनके dispute को solve करेगी यानि कि एक तरह से judiciary की power को अब executive को दे दिया गया है लेकिन किसानों की मांग यह है कि अगर उनके साथ कुछ गलत होता है तो उनको सीधे court जाने का हग भी होना चाहिए यह bill contract farming को भी facilitate करती है यानि कि अब कोई company किसानों के साथ सीधा contract कर सकती है वो भी फसल उगने से पहले कि वो फसल उगने के बाद कुछ X amount से सारी फसल खरिद लेगी अब इसकी अच्छी बात यह है कि किसानों को फसल उगाने से पहले ही अपना buyer मिल जाएगा अब इसमें किसानों की मांग यह है कि इस बिल के साथ MST को भी जोड़ा जाए यानि कि कोई भी कंपनी MST से कम पैसो में contract न कर पाए जिससे उनको एक security मैसूस हो अब यह security इसलिए भी जरूरी है क्योंकि किसानों के पास bargaining power कम है क्योंकि किसानों के साथ deal करने के लिए सामने बहुत बड़ी बड़ी कंपनिया होगी और उनके सामने हमारा किसान proper bargaining नहीं कर पाएगा इसके अलावा एक problem यह भी है कि कभी कभी क्या होता है कि किसानोंने अपनी फसल को निकाल लिया है लेकिन कंपनिया उसको ले जाने में देरी करती है जिसकी वज़े से किसान की फसल खराब हो जाती है और उसकी वज़े से कंपनिया उनको proper दाम नहीं देती है इस बिल्स का विरोध करने का एक कारण है Essential Commodities Act यानि कि इस Act के आने से पहले Essential Commodities जैसे कि ओनेट और पोटेटों की हम एक लिमिट से ज़्यादा स्टोरेज नहीं कर सकते थे इसके पीछे का मकसल ब्लैक मार्केटिंग को रोकने का था लेकिन इस बिल्स के आदे के बाद अब इस Essential Commodities को हटा दिया गया है यानि कि अब प्राइवेट कंपनिया मन चाहे स्टोरेज कर सकती है इस बिल्ड के पीछे किसानों का डर यह है कि अब बड़ी-बड़ी कंपनिया मार्केट प्राइज को मैनिप्लेट कर सकती है जिसकी वज़े से किसानों को कम प्राइज मिलेगी सरक्या में बोला है कि MSP और APMC का एक्जिशन सिस्टम वैसा का वैसा ही रहेगा लेकिन हमने पास्ट में BSNL के एक्जामबल को देखा हुआ है कि BSNL के साथ क्या हुआ जियो के आने के बाद सारे टेलिकॉम कंपनियों ने अपनी सर्विस को कम प्राइज में देना स्टार्ट कर दिया लेकिन उनके सामने हमारा BSNL कंपटिशन नहीं कर पाया और एक टाइम तो ऐसा आ गया कि जब BSNL को बेचने तक की नाबद आ गई थी यही चीज़ APMC के साथ भी हो सकती है क्योंकि शुरुवात में ये प्राइवेट कंपनिया किसानों को अच्छे अच्छे दान देगी जिसकी वज़े से किसान APMC में जाना बंद कर देगे और APMC मार्केट मंडिया अपने आप ही बंद हो जाएगी और जब एक बाद APMC मार्केट मंडिया बंद हो गई उसके बाद ये प्राइवेट कंपनिया किसानों को ज़्यादा प्राइस नहीं देगी लेकिन उस वक्त किसाने के पास APMC का आप्सन एवेलेबल ही नहीं होगा क्योंकि सारी मंडिया तो बंद हो चुकी होगी तो इस दर को ध्यान में रखते हुए सरकार को किसान सेंगटनों की डिमांड पे सोच विचार करने की ज़रूरत है जो सिस्टम हम आज अपने देश में लागू करना चाहते है उस सिस्टम को अमेरिका, बिटन और फ्रांस जैसे डेवलेब्ट कंट्री पहले ही लागू कर चुकी है और वहाँ यह सिस्टम पूरी तरह से फेल रहा है क्योंकि इस सिस्टम के लागू होने के बाद उस डेवलेब्ट कंट्रीयों में किसानों का स्यूसाइड डेट बड़ा है तो ऐसी फेल सिस्टम को हमारे देश में लागू करने से बचना चाहिए हाँ मैं मानता हूँ कि APMC Act में बहुत सारी बुराया है और खिसानों ने भी समय-समय पे इस APMC Act में बदलाव की मांग की है लेकिन वह बदलाव की मांग थी ना कि पूरी सिस्टम को बदलने की मांग थी तो नई सिस्टम को लागू करने से अच्छा है कि जो APMC system हमारे देश में है हम उसी में कुछ सुदार करें